आइए दोस्तों Algebra का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं और इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कैसे आसान trick से Solve करेंगे आज इस वीडियो में ज़बरदस्त तरीके से सिखाएंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। एक से तीन पावर के लिए अगर एक से लेकर तीन यानी एक पावर है, एक से तीन पावर तक जाना है तो क्या क्या करना पड़ेगा। लिखा हुआ ए प्लस वन बटा ए बराबर फोर, तो आपको ए क्यू प्लस वन बटा ए क्यू ज्ञात करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको निकालने के लिए दोस्तों बहुत ईजी है, एक ट्रिक्स के माध्यम से यहाँ पर समझेंगे। सबसे पहले ये जो संख्या दिया गया है इसको हम क्यू करेंगे, यानी चार के पावर हम क्यू कर देंगे। उसके बाद जो भी संख्या दिया हुआ है यानी दिया कितना है चार है, इसको हम क्या करेंगे ट्रिपल कर देंगे, यानी तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे वैसे चार तिया कितने होते हैं दोस्तों, चार के पावर अगर क्यू करते हैं तो आ जाते हैं हमारा चौंसठ, सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर में अगर हम बारह लेस कर देते हैं तो हमारा कितना आ जाएगा फिफ्टी टू, जो कि यही आपका रिजल्ट है, यही आपका आंसर है। समझ चुके हैं किस प्रकार से बनाते हैं, नहीं समझे तो चलिए अगली क्वेश्चन की ओर दिखाते हैं और आपको इससे भी बेहतरीन तरीके से समझाने का कोशिश करेंगे। तो चलिए यहाँ पर देख पा रहे हैं अगली क्वेश्चन आ चुके हैं। अगर यहाँ पर इस प्रकार से दिया हुआ है तो और ए क्यू यानी वन से लेकर क्यू तक जाना है तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस संख्या का जो दिया हुआ है इसका हम क्यू करेंगे, यानी रूट थ्री के पावर हम क्या चढ़ा देंगे, क्यू चढ़ा देंगे। क्यू चढ़ाने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम माइनस देंगे, ध्यान रखिए यहाँ प्लस तो यहाँ माइनस, यहाँ माइनस तो यहाँ पर प्लस, जस्ट अपोजिट साइन इसका चलता है। अब ये जो संख्या दिया गया है इसका हम क्या करेंगे, ट्रिपल कर देंगे, यानी तीन से गुना कर देंगे। उसके बाद इसको Solve करेंगे तो ये कितना निकल जाएगा दोस्तों, तीन इंटू तीन इंटू तीन, रूट रूट तो करेंगे तो थ्री रूट थ्री और माइनस दिया गया थ्री रूट थ्री। अब यहाँ पर सेम वैल्यू तो इसको काट देंगे तो बराबर कितना आ जाएगा हमारा जीरो आंसर आ जाएगा। तो इसी प्रकार से हम लोग शॉर्ट तरीके से ज्ञात कर सकते हैं। आइए नहीं समझे तो चिंता करने के बात नहीं है दोस्तों, हम फिर से आपको लिए हम क्वेश्चन यहाँ पर लेकर आए। इस क्वेश्चन को समझिए। सबसे पहले एक से तीन तक जाने तो सबसे पहले इसका क्यू करेंगे, तो क्यू करें कैसे करेंगे देखिए, टू रूट फाइव के पावर हम इसको क्यू चढ़ा देंगे। उसके बाद यहाँ पर प्लस है तो इसी कारण यहाँ पर माइनस साइन देंगे। उसके बाद जो टू रूट फाइव दिया गया इसको ट्रिपल कर देंगे, यानी तीन से गुना कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर निकल जाएगा कितना, दो के दो इंटू दो इंटू दो यानी कि आठ, दो दूना चार, चार दूना आठ। और यह जो है root five root five root five तीन हुआ तो तीन में एक बार बाहर रख चला जाएगा और एक बार क्या हो जाएगा भीतर रह जाएगा।
क्लियर। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर इसको तीन दूना कितने हो जाएंगे दोस्तों, छः हो जाएंगे, और आठ पचे कितने हो जाएंगे दोस्तों, चालीस। यानी चालीस रूट फाइव में सिक्स रूट फाइव अगर आपका आपका घट जाता है तो यहाँ पर बचेगा कितना, चौंतीस रूट फाइव। कितना बचेगा दोस्तों, चौंतीस रूट फाइव, जो कि यही आपका क्या है रिजल्ट है, यही आपका आंसर है। है ना, काफ़ी मज़ेदार और काफ़ी गजब का trick. आइए यहाँ पर और क्वेश्चन यहाँ पर दिखाते हैं दोस्तों, ताकि आप और बेहतरीन तरीके से आप जो यहाँ पर समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर माइनस है तो अभी हम लोग प्लस पर काम कर रहे थे, तो प्लस थे तो माइनस करते थे, लेकिन अब यहाँ पर माइनस है तो हम प्लस करेंगे। तो सबसे पहले हम इस तीन का क्या करते हैं, क्यू निकालते हैं। उसके बाद ये जो तीन दिया है इसको हम ट्रिपल कर देते हैं। क्या करते हैं, ट्रिपल। लेकिन यहाँ माइनस है तो यहाँ पर आप हमें हमें क्या करने होंगे, प्लस करने होंगे। अब तीन के पावर क्यू बराबर कितने हो जाएंगे, सत्ताईस। कितने होंगे, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस। अब प्लस यहाँ पर कितने हो, हो जाएंगे, तीन तिया नौ, यानी सत्ताईस और नौ जोड़ेंगे तो हमारा कितना निकल जाएगा दोस्तों, थर्टी सिक्स। यही क्या है आपका सही रिजल्ट है। आइए यहाँ पर और क्वेश्चन लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमें क्या करने होंगे, सबसे पहले इसका क्यू करने हैं। तो सबसे पहले हम इसका क्यू करने के बाद दोस्तों यह संख्या को हम ट्रिपल कर देंगे, इंटू थ्री कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर हम root three root three root three तीन बार लिखते हैं तो हमारा कितना निकल के आएगा, थ्री रूट थ्री। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यह माइनस है तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। यहाँ पर थ्री रूट थ्री हो जाएगा तो तीन और तीन कितने हो जाएंगे, सिक्स रूट थ्री। कितने हो जाएंगे दोस्तों, सिक्स रूट थ्री। यही आपका क्या है, सही आंसर है। आपको ये सारे क्वेश्चन कैसे लगे Algebra का, नीचे कमेंट लिखकर दोस्तों जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.